जय हिंद साथियों, स्वागत है हमारे YouTube channel student war में। गाइस, जैसा कि आप सभी साथियों को मालूम है कि पल पल की लेटेस्ट अपडेट हो या कोई भी एग्ज़ाम संबंधित जानकारी हो, यहाँ पे आप लोगों को दी जाती है। गाइस, यह जानकारी उन छात्रों के लिए है जो दसवीं या एमपी बोर्ड की तैयारी कर रहे हैं। जी हाँ, उनके एग्ज़ाम होने वाले हैं और बहुत जल्द एग्ज़ाम उनके हो जाएंगे। तो बता दूं, उनके लिए अभी हाल ही में एक ब्लूप्रिंट तैयार किया गया है कि उनको क्या-क्या पढ़ना है। अब सबसे पहले बात बता दूं, यह वीडियो अगर आप जो भी साथी देख रहे होंगे, कृपया करके वो इस वेर इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें और जो भी इनके भा, आपके भाई भाई बहन होंगे या साथी होंगे जो दसवीं में पढ़ रहे होंगे, उनके लिए वो महत्वपूर्ण होने वाला है, ताकि तो उनको यह वीडियो अधिक से अधिक बताए और शेयर भी करें। ओके, चलिए स्टार्ट करेंगे। तो अभी जो आप लोगों का है एमपी बोर्ड के द्वारा, माध्यमिक शिक्षा मंडल भोपाल के द्वारा आप लोगों का एक ब्लूप्रिंट तैयार किया गया है कि आप लोगों को क्या-क्या पढ़ना है। एक्चुअली में क्या हुआ है, देखो, आप लोगों का जो है कोरोना काल में आप लोगों की जो पढ़ाई है वो उस हिसाब से नहीं हो पाई है कि एमपी बोर्ड के द्वारा आप लोगों को पूरी की पूरी की पूरी बुक से प्रश्न पूछे, तो इसलिए उन्होंने आपके सिलेबस को, आपके पाठ्यक्रम को कम कर दिया है और आप लोगों को बता दिया है कि आप लोगों को मात्र क्या-क्या पढ़ना है और कितना पढ़ना है। तो ये बहुत अच्छा काम किया है उन्होंने। तो चलिए, तो हम लोग यही यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। देखिए, आज है नौ मार्च और नौ मार्च को माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश भोपाल के द्वारा आपके लिए नया ब्लूप्रिंट तैयार किया गया है पाठ्यक्रम की आप लोगों को वार्षिक परीक्षा में क्या पढ़ना है। तो सभी दो हज़ार बीस इक्कीस वाले छात्र, चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग ब्लूप्रिंट। यहाँ पे माध्यमिक शिक्षा मंडल का नौ मार्च को आज ही रिलीज़ हुआ है और जस्ट रिलीज़ हुआ है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसे कि कक्षा दसवीं का यहाँ पे हम लोग सिलेबस डिस्कस कर रहे हैं। ओके, तो आप सभी साथियों को मालूम है कि आप लोगों का पेपर सौ नंबर का होता है और समय आप लोगों को तीन घंटे दिए जाते हैं। Then यहाँ पे बात करेंगे आप लोगों का जो सब्जेक्ट यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं वो है आप लोगों का सामान्य हिंदी। ओके, अब बात करेंगे आप लोगों का जो ब्लूप्रिंट रहने वाला है वो किस प्रकार से रहने वाला है। ओके, तो अगर किसी भी साथी को वीडियो साफ ना दिखाई दे तो वो अपनी वीडियो क्वालिटी बढ़ा लेगा, क्योंकि ये जो है आप लोगों का ब्लूप्रिंट वो माध्यमिक शिक्षा मंडल के तरफ से ही यहाँ पे दिया गया है और वो थोड़ा धुंधला है। ओके, तो हम जो पढ़ रहे हैं वो आप लोग सुनने की कोशिश करेंगे। ओके, तो आप लोग हेडिंग डाल लोगे कि सामान्य हिंदी, ओके, और इस प्रकार से आप लोग अपने कॉपी में ये चार्ट बना लोगे क्या क्या पूछने वाला है। तो सबसे पहले बात करेंगे आप लोगों के इस खंड में रहने वाला है पाठ्यक्रमानुसार इकाइयाँ, ओके, और यहाँ पे इकाई पर आवंटित अंक दिया है, ओके, और इस कॉलम में दिया है वस्तुनिष्ठ प्रश्न, वस्तुनिष्ठ प्रश्न एक अंक वाले प्रश्न यानी है ना, तो वो कितने पूछे जाएंगे और अंकवार प्रश्नों की संख्या मार्क्स के हिसाब से दिया है और कुल प्रश्न। तो चलिए डिस्कस करते हैं हम लोग। तो सबसे पहले आप लोगों को क्या पढ़ना है, ओके, क्रमांक एक में पदखंड पढ़ना है, ओके, क्या पढ़ना है, पदखंड पढ़ना है। और यहाँ पे क्या पूछेगा आप लोगों को, पद्यांश की व्याख्या पूछेगा, सौंदर्य बोध पूछेगा एवं विषय वस्तु पर आधारित प्रश्न पूछेंगे। तो यहाँ पे आप लोगों का जैसे कि क्रमांक एक में आप लोगों को सामान्य हिंदी में पदखंड पूछा जाएगा, पद्यांश की व्याख्या करना, सौंदर्य बोध के बारे में पूछेगा एवं विषय वस्तु प्रश्न पर आधारित प्रश्न पूछा जाएगा और वो आप लोगों का कितना 25 नंबर का पूछा जाएगा। तो इकाई एक से आपको 25 नंबर का पूछा जाएगा, ओके। हम लोग यहाँ पे बताएंगे कि इसके अंतर्गत और क्या-क्या पढ़ना है डिटेल वाइज, क्योंकि ब्लूप्रिंट में आपका पूरा दिया हुआ है, ओके। तो पहले ये जान लेते हैं हम लोग कि कितना कितना पूछेगा, कितने नंबर का पूछेगा। 25 नंबर का पूछेगा, जिसमें आप लोगों का एक अंक वाले यानी वस्तुनिष्ठ प्रश्न 8 पूछे जाएंगे और 2 नंबर के कोई भी प्रश्न नहीं पूछे जाएंगे यूनिट 1 से, ओके। Then यहाँ पे 3 अंक आप लोगों का जो है 3 अंक वाले प्रश्न 3 रहेंगे, 4 अंक वाले 2 रहेंगे और 5 अंक वाले कोई भी प्रश्न नहीं रहेंगे और 10 अंक वाले भी कोई प्रश्न नहीं रहेंगे। इस प्रकार आप लोगों को कुल 5 प्रश्न पूछा जाएगा, ओके, क्रमांक 1 में, ओके। बात करेंगे अब नेक्स्ट, ओके, नेक्स्ट आपका है क्रमांक 2, ओके, यानी यूनिट 2 के अनुसार गद्यखंड पूछा जाएगा आपको। और गद्यखंड में क्या पूछा जाएगा, अर्थ ग्रहण संबंधी एवं विषय वस्तु पर आधारित प्रश्न। तो यहाँ पे आप लोगों के 25 नंबर का पूछा जाएगा, जिसमें 8 क्वेश्चन वस्तुनिष्ठ रहेंगे, ओके। देखिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, यहाँ पे किस किस प्रकार से तैयारी करना है आपको बताया जाएगा और कैसे अधिक से अधिक ज़्यादा अंक प्राप्त किया जाए, ओके। आप लोगों को बिल्कुल एमपी बोर्ड की तैयारी भी करवाई जाएगी जितने दिन में पूरे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ओके। चलिए तो सेकेंड यूनिट में आपको 25 नंबर का पूछेगा, 8 नंबर के आप लोगों को क्या पूछेगा, वस्तुनिष्ठ प्रश्न। Then 2 अंक वाले 2 प्रश्न रहेंगे, 3 अंक वाले कितने प्रश्न रहेंगे, तो ये आपके कितने रहेंगे, 3 प्रश्न रहेंगे। 4 अंक वाले एक प्रश्न पूछा जाएगा और यहाँ पे 5 अंक और 10 अंक वाले कोई प्रश्न नहीं पूछे जाएंगे। इस प्रकार टोटल सेकेंड यूनिट से 6 प्रश्न पूछे जाएंगे, ओके। बात करेंगे अगली यूनिट की आपकी, तो अगली आपकी यूनिट है थर्ड यूनिट, ओके, तीसरी यूनिट है। यहाँ पे पूछेगा गद्य की विधाएं, प्रमुख विधाओं का परिचय पूछेगा आप लोगों को, जिसमें आप लोगों के 5 नंबर का पूछा जाएगा।
इसमें एक प्रश्न आप लोगों का वस्तुनिष्ठ आएगा, दो नंबर के दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे और उसके बाद कुछ भी नहीं। ओके, तो आप लोगों को इसमें बहुत कम पढ़ना है तीसरी यूनिट में। ओके, यहाँ पे दो नंबर का पूछा जाएगा आपको, यानी दो प्रश्न पूछे जाएंगे आपको तीसरी यूनिट से। बात करेंगे हम चौथी यूनिट की। चौथी यूनिट आपकी आ जाती व्याकरण। ओके, व्याकरण में क्या क्या पूछा जाएगा आपको, देखिए यहाँ पे दे रखा है, संधि के बारे में पूछा जाएगा, समास के बारे में, तत्सम, ओके, तत्सम, तद्भव, देशज, और क्या क्या पूछा जाएगा, आगत शब्द, शब्दबोध, वाक्यबोध, विराम चिन्ह, मुहावरे, लोकोक्तियाँ, इतना पूछा जाएगा आप लोगों को चौथी यूनिट में। टोटल बीस नंबर का पूछा जाएगा। इसमें से आप लोगों के आठ वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे। देखें, एक नंबर के आठ क्वेश्चन होंगे, ओके, और दो नंबर के छः क्वेश्चन होंगे, बाकी कुछ नहीं। ओके, यानी इस प्रकार छः प्रश्न पूछा जाएगा, ये आप लोगों को ध्यान रखना है। ओके, बढ़ते हैं आगे हम लोग। चलिए आगे आप लोगों को क्या क्या पूछा जाएगा, तो यहाँ पे आप लोगों को देखना है आगे पांचवी यूनिट में क्या पूछा जाएगा आप लोगों को। तो चलिए यहाँ पे पांचवी यूनिट में आपको क्या पूछा जाएगा, अपठित बोध पूछा जाएगा, गद्यांश पूछा जाएगा, गद्यांश का शीर्षक बताना है, सारांश एवं प्रश्न, पद्यांश का शीर्षक, सारांश और प्रश्न पूछे जाएंगे, वो भी दस नंबर के पूछे जाएंगे और पाँच पाँच के दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ओके, पाँच पाँच नंबर के दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे, कुल दो। ओके, बढ़ते हैं छठवीं यूनिट की ओर। छठवीं यूनिट में आप लोगों को पूछेगा पत्र लेखन। पत्र लेखन में आप लोगों को एक विषय के बारे में पूछ लेगा, या तो अपने शिक्षक को छुट्टी यानी किसी कारणवश छुट्टी मांगने के लिए पूछेगा, ओके, या ट्रांसफ़र स्थानांतरण के लिए प्रमाण पत्र, इस प्रकार से आप लोगों को आवेदन पूछ सकता है। हम आगे बताएंगे किस प्रकार आवेदन आपको क्या-क्या पूछ सकता है। ओके, यहाँ पे पाँच नंबर का पूछा जाएगा और एक ही प्रश्न पूछा जाएगा पत्र लेखन में। बात करेंगे निबंध लेखन। ओके, निबंध लेखन आपको किसी एक विषय का निबंध लिखने बोलेगा, वो कोई भी विषय दे सकता है, विज्ञान, पर्यावरण, इस संबंधित। ओके, किसी अन्य विषय की रूपरेखा यहाँ पे लिखना है। तो ये आप लोगों का देखिए यहाँ पे बढ़िया अच्छे खासे नंबर गेन कर लोगे, दस नंबर यहाँ पे आप लोगों को निबंध के लिए रहेगा और केवल एक ही प्रश्न होगा। ओके, इस प्रकार आप लोगों को टोटल जो है कितने सौ नंबर का पूछेगा। ओके, सौ नंबर का पूछेगा यहाँ पे, और वस्तुनिष्ठ आपके पच्चीस नंबर के रहेंगे। ओके, ये आप लोगों को ध्यान देना है। इस प्रकार से आप लोगों का टोटल पूछेगा, ये बिल्कुल आप लोगों को ध्यान में देना है। ओके, बढ़ेंगे। चलिए यहाँ पे कुछ और इम्पोर्टेंट चर्चा कर लेते हैं। तो अब डिटेल वाइज जानते हैं हम लोग हिंदी सामान्य में आप लोगों को क्या-क्या पूछेगा। जैसे कि हमने देखा था ओके, तो देखिए जो हमारी इकाई एक है, खंड का नाम क्या था, पदखंड था, और इसमें हम लोगों को क्या-क्या पूछने वाला है ये देख लेते हैं हम। ओके, तो पदखंड में मीरा के पद पूछेगा आपको, पाठ का नाम है मीरा के पद, ये पूछेगा। विधा आपकी कविता रहेगी, लेखक या कवि का नाम मीराबाई। ओके, बात करेंगे आप लोगों का जो सेकंड क्रमांक पे इकाई एक से ही आपको पूछेगा पदखंड इस नदी की धार में। क्या पूछेगा? इस नदी की धार में, जो कि कविता है और दुष्यंत कुमार की है। देखिए यहाँ पे आप लोगों को ये क्लियर कर दिया है कि किस यूनिट से क्या-क्या पूछने वाला है। ओके, किस यूनिट से क्या-क्या पूछने वाला है ये भी आप, आप लोगों को यहाँ पे बता दिया गया है। जैसे इकाई एक से आप लोगों को क्या-क्या पूछेगा। ओके, तो इकाई एक से आप लोगों को देखो चार क्रमांक चार तक है इकाई एक आपकी। ओके, जैसे पदखंड है, ओके, पूरे पदखंड है आपके। ओके, इकाई एक से, इकाई एक से मात्र आपको पदखंड पूछेगा, वो भी देखिए मीरा के पद पूछेगा, इस नदी की धार में तुम वही दीपक बनोगे, और दो कविताएँ, इतना आप लोगों को पूछेगा। ओके, ये पूरी कविताएँ हैं और ये कविताओं के लेखक के नाम मीराबाई, दुष्यंत कुमार, दिवाकर वर्मा, उषा वर्मा, तो इनके बारे में आप लोगों को पढ़ना है डिटेल वाइज। ओके, बात करेंगे हम लोग यहाँ पे आप लोगों की जो सेकेंड यूनिट है। ओके, सेकेंड यूनिट में आप लोगों का गदखंड है। ओके, और गदखंड से आप लोगों को क्या पूछेगा, मजदूरी और प्रेम, अशोक का हृदय परिवर्तन, ये दो पूछेगा आप लोगों को गदखंड के अंतर्गत। ओके, जैसे यहाँ पे वो मजदूरी और प्रेम एक निबंध है, सरदार पूर्ण सिंह के द्वारा लिखा गया है, और अशोक का हृदय परिवर्तन एक उपन्यास का अंश है, यशपाल के द्वारा लिखा गया है। इनके बारे में आप लोगों को पढ़ना है सेकेंड यूनिट में। बात करेंगे यहाँ पे आप लोगों का जो है तीसरी यूनिट, तो तीसरी यूनिट से आपको गद्य की विधाएँ पूछेगा। देखिए ब्लू प्रिंट में हमने देखा कि कितने कितने नंबर का पूछेगा, ओके, कितने प्रश्न पूछेंगे उस यूनिट से। अब हम लोग हम लोग देख रहे हैं कि हमें क्या पढ़ना है इस यूनिट से। ओके, तो गद्य की विधाएँ, इसमें गद्य की गौण विधाएँ हैं आप लोगों को जो पढ़ना है। ओके, आगे बढ़ते हैं, चलिए तो आगे बढ़ेंगे हम लोग, तो आगे आप लोगों का आ जाएगा यहाँ पे देखिए हिंदी सामान्य कक्षा दस, तीन घंटे का आप लोगों का समय होगा, और आप लोगों की जो विषय सामग्री है वो देखते हैं हम लोग।
पहले बात करेंगे हम पदखंड की, तो एक पद्यांश की व्याख्या करने के लिए आएगा। ओके, सौंदर्य बोध पर आधारित प्रश्न पूछे जाएंगे, विषय वस्तु पर आधारित प्रश्न पूछे जाएंगे। गद्यखंड में आप लोगों को क्या पूछेगा? अर्थ ग्रहण संबंधी प्रश्न पूछेगा, विषय वस्तु पर आधारित बोध प्रश्न पूछेगा। थर्ड की बात करते तो गद्य की विधाएं पूछेगा आप लोगों को, प्रमुख विधाओं का सामान्य परिचय पूछेगा। ओके, व्याकरण में आप लोगों को क्या क्या पूछेगा? तो देखिए यहाँ पे व्याकरण में पूछेगा आप लोगों को संधि के बारे में भेद पूछेगा। ओके, कौन सी संधि है पहचानने के लिए पूछेगा आप लोगों को। ओके, वस्तुनिष्ठ में भी दे सकता है और संधि पहचानने के लिए बोलेगा। समास, समास में भेद करने के लिए बताएगा आप लोगों को। तत्सम, तद्भव, देशज एवं आगत शब्द के बारे में पूछेगा, पर्यायवाची शब्द के बारे में पूछेगा, वाक्य के प्रकार, रचना, अर्थ के आधार पर पूछेगा। ओके, वाक्य शुद्ध करना पूछेगा, विराम चिन्ह पूछेगा, मुहावरे और लोकोक्तियों के बारे में पूछेगा। देन यहाँ पे पूछेगा आप लोगों को अपठित बोध, गद्यांश, पद्यांश, शीर्षक, सारांश एवं प्रश्न। निबंध पूछेगा, निबंध लेखन। ओके, ये आप लोगों को ध्यान रखना है, इतना आप लोगों को पूछेगा।